हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हमने कैपिटल अकाउंट का फॉर्मेट किया था, कैसे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं जब कैपिटल फ्लक्चुएटिंग होती है, तो उससे रिलेटेड सेकंड अनसॉल्व्ड क्वेश्चन हमारी बुक का वो हम सॉल्व करते हैं। और इन्फॉर्मेशन गिवन जो है वो देखिए, हमने पहले सिंप्लीफाई तरीके से इसको लिखा है और सबसे पहले इंफॉर्मेशन को हम ध्यान से पढ़ते हैं और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए, दो पार्टनर्स हैं ए और बी, और ये प्रॉफिट को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, means one is to one, one by two A, one by two B. Commence business with capital sixty thousand and twenty thousand. उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया है साठ हज़ार और बीस हज़ार रुपये की कैपिटल से। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अलाउ किया गया है फर्म की तरफ से इनको सिक्स परसेंट पर अनम। बी को सैलरी दी गई है सिक्स थाउजेंड पर अनम सालाना। ड्राइंग जो है वो ए का छः हज़ार है और बी का चार हज़ार रुपये है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ए का टू हंड्रेड एंड बी का one hundred. On thirty first March two thousand seventeen profit before making above appropriation, before making above appropriation means before interest on capital, before salary and before drawing and interest on drawing, firm ने प्रॉफिट अर्न किया twenty four thousand. Prepare profit and loss appropriation account and partner capital account. देखिए, पार्टनर कैपिटल अकाउंट जब आप प्रिपेयर करोगे उससे पहले आपको profit and loss appropriation account भी बनाना पड़ेगा, जिसमें प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करके एंड ज़रूरी जो कैलकुलेशन है वो की जाएगी एंड फिर उसके बाद में पार्टनर कैपिटल अकाउंट आप बनाओगे। तो पार्टनर कैपिटल अकाउंट से पहले हम प्रिपेयर करते हैं profit and loss appropriation account. इन्होंने बुक्स क्लोज की है ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2017, तो profit and loss appropriation account for the year ended thirty first March two thousand seventeen के लिए हम प्रिपेयर करेंगे। और इसमें सबसे पहले हम लिखते हैं प्रॉफिट का balance by profit and loss account. As per profit and loss account हमारा जो प्रॉफिट गिवन है वो है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब जो अप्रोप्रिएशंस यानी कि जो एडजस्टमेंट्स हैं वो आप इसमें करें। सबसे पहले interest on capital six percent per annum है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल फर्म के लिए लॉस है and loss recorded in debit side of P and L appropriation account to interest on capital. A और बी। ए की कैपिटल सिक्सटी थाउजेंड, सिक्स परसेंट इसके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज करेंगे तो sixty six six percent sixty thousand का रहेगा thirty six hundred, six into six and twenty thousand पे रहेगा कैलकुलेट करके बारह सौ, टोटल चार हज़ार आठ सौ। एंड उसके बाद में बी की सैलरी, सैलरी केवल बी को दी गई है तो हम बी सैलरी यहाँ लिखेंगे सिक्स थाउज़ेंड। ट्वेल्व से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि मंथली नहीं है ये, annual given. Drawing PNL appropriation में नहीं लिखा जाता, but interest on drawing PNL में लिखा जाता है बाय इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। ये आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। और इससे रिलेटेड भी हमने थ्योरी में पढ़ा था कि अगर ड्राइंग गिवन हो बट डेट नहीं गिवन है और इंटरेस्ट की रेट गिवन हो तो आप छः महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हैं। बट यहाँ पे इंटरेस्ट ऑलरेडी कैलकुलेटेड है तो आप ये लिख दीजिए दो सौ रुपये ए से चार्ज किए हैं फर्म ने और सौ रुपये बी से, टोटल हो गया तीन सौ। और ऐसा कोई एक्सपेंस या ऐसी कोई इनकम नहीं गिवन है जो हमें पीएनएल अप्रोप्रिएशन में लिखनी पड़े, तो अब इसका टोटल कर लेंगे हम। क्रेडिट साइड का सबसे पहले टोटल करेंगे twenty four thousand three hundred. Twenty four thousand three hundred में से डेबिट साइड का जो टोटल हमारा बनता है ये हम माइनस करेंगे तो कितना आएगा, वो डिविजिबल प्रॉफिट हमारा होगा जो पार्टनर में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, क्योंकि इनका जो रेशियो है वो इक्वल इन्होंने पहले से डिसाइड कर रखा है। तो कितना बचेगा, चौबीस हज़ार तीन सौ, ये क्रेडिट टोटल है हमारा, और डेबिट टोटल इसका बनेगा दस हज़ार आठ सौ। जीरो जीरो थर्टीन में से एट डिडक्ट करेंगे, फाइव थ्री वन, तेरह हज़ार पाँच सौ डिविजिबल प्रॉफिट हमारा आया है। और इस तेरह हज़ार पाँच सौ को दोनों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, ए और बी में इक्वल इक्वल बटेगा। ए का तेरह हज़ार पाँच सौ का वन बाई टू और बी का शेयर रहेगा तेरह हज़ार पाँच सौ का वन बाई टू, यानी कि छः हज़ार सात सौ पचास और छः हज़ार सात सौ पचास, ये टोटल किया हमने चौबीस हज़ार तीन सौ। यहाँ तक हमारा P N L appropriation. And इसके बाद में हम कैपिटल अकाउंट प्रिपेयर करेंगे। कैपिटल अकाउंट में सबसे पहले हम कैपिटल लिखते हैं। ओपनिंग बैलेंस इनका नहीं है, इन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया है तो हमने जो फॉर्मेट में किया था बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, सबसे पहले वो लिखते हैं। वो हम तभी लिखते हैं जब हमारे पास ऑलरेडी ओपनिंग बैलेंस हो, लेकिन यहाँ ओपनिंग बैलेंस नहीं है। इन्होंने अपनी partnership फर्म शुरू की है तो शुरू की है तो बाय बैंक अकाउंट हम लिखेंगे यहाँ पे। ए ने साठ हज़ार रुपये इंट्रोड्यूस किए थे एज ए कैपिटल और बी ने ट्वेंटी थाउजेंड इंट्रोड्यूस किए कैपिटल के, ये लिख दिया हमने। फिर उसके बाद में आप ये देखिए डेबिट साइड में आपने जो जो आइटम लिखे हैं, जो जो ट्रांजेक्शन आपने पीएनएल अप्रोप्रिएशन के डेबिट में मेंशन की है वो आप क्रेडिट साइड में लिख दीजिए।
पी एन एल एप्रोप्रिएशन की डेबिट की आइटम क्रेडिट साइड में कैपिटल अकाउंट के। तो सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, हमने कैपिटल अकाउंट के बारे में पढ़ा था कि जो भी ट्रांजेक्शन से कैपिटल इंक्रीज होती है वो क्रेडिट में लिख दीजिए और जिस ट्रांजेक्शन से कैपिटल डिक्रीज होती है वो डेबिट में। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से कैपिटल इंक्रीज होगी ए की छत्तीस सौ रुपये से और बी के बारह सौ रुपये से। सेल सैलरी जो है वो पे की गई है किसको, ओनली बी को। तो बी के कॉलम में आप लिखिए सिक्स थाउजेंड, ए का खाली छोड़ दीजिए। एंड इनका जो प्रॉफिट आया है as per profit and loss appropriation account that is DP, divisible profit, जैसे एनपी नेट प्रॉफिट होता है that is DP divisible profit. ये आया है इनका छः हज़ार सात सौ पचास और छः हज़ार सात सौ पचास। ये हमारी क्रेडिट साइड की item complete. Now debit, debit में हम लिखेंगे सबसे पहले ड्राइंग, ये गिवन है क्वेश्चन में हमें दिया हुआ था। ड्राइंग जो है इनका वो है छः हज़ार और चार हज़ार, ये क्वेश्चन में गिवन है, वो हम लिख देंगे यहाँ पे सिक्स थाउजेंड ए का है और फोर थाउजेंड ड्राइंग बी का है। एंड इसके ऊपर जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, पार्टनर का जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो दो सौ रुपये और सौ रुपये। ठीक, ये सब लिखने के बाद, और ऐसे आइटम नहीं है जो हम डेबिट में लिखें, फॉर्मेट में हमने तीन ही आइटम की थी, drawing, interest on drawing and P N L appropriation का लॉस, और एक वो कैपिटल विदड्रॉ करवाते हैं तो वो हो सकती है। सब आइटम लिखने के बाद में हम जोड़ करेंगे इसका, क्रेडिट का टोटल करेंगे और डेबिट का टोटल करेंगे, वही जैसे हमने डिविजिबल प्रॉफिट का बैलेंस निकाला वैसे ही हम कैपिटल अकाउंट का बैलेंस भी निकालेंगे। तो यहाँ टोटल करेंगे साठ हज़ार और छत्तीस सौ, तिरसठ हज़ार छः सौ और उनहत्तर और एक सत्तर हज़ार तीन सौ पचास बनेंगे ये हमारे, जी छ छत्तीस सौ ही सत्तर हज़ार तीन सौ पचास, सत्तर हज़ार तीन सौ पचास में से हम छः हज़ार माइनस करेंगे तो ये बचेगा हमारा sixty four and sixty four thousand three hundred fifty में से फिर टू हंड्रेड और डिडक्ट कर देंगे तो ये हमारा बैलेंस आ जाएगा C D closing balance sixty four thousand one hundred fifty and इसको इक्वल करके क्लोज कर देंगे। इसी तरह से फिर हम इसका टोटल करेंगे, बीस और एक इक्कीस, इक्कीस और छः सत्ताईस और छः तैंतीस, तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास। इसमें से ये चार हज़ार माइनस होंगे और सौ इकतालीस सौ माइनस होंगे तो ये उनतीस हज़ार आठ सौ पचास हमारा हो जाएगा।
तैंतीस नौ सौ पचास। तो ये हमारा अनसोल्ड Question 2nd। इस तरह से आपने करना है। सबसे पहले क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ें और फिर उसके बाद में आप जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उसके बेसिस पे पी एन एल एप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाइए और फिर पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाइए। ये है आपका partner capital account in case of capital fluctuating. In the absence of information capital will be treated as fluctuating. यानी कंफ्यूज आप रहते हैं कि कैपिटल फिक्स है या फ्लक्चुएटिंग है, तो ऐसी अगर कोई इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन नहीं है कि कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है या फिक्स है, तो आप उसको फ्लक्चुएटिंग ही मान के सॉल्व करोगे। Thank you.